हमें यहाँ पे इस Coordinate टू कॉमा टू को इस plane पे प्लॉट करना है। तो चलिए पहले जल्दी से समझ लेते हैं कि इस टू कॉमा टू का क्या मतलब हुआ। तो टू कॉमा टू, पहला जो टू है वो रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा x Coordinate, ये हो जाएगा हमारा x Coordinate, x Coordinate, और ये जो दूसरा वाला टू है यहाँ पे, ये टू, ये हमारा हो जाएगा y Coordinate, y Coordinate, और ये हमेशा इसी ऑर्डर में रहेंगे। X Coordinate का मतलब हुआ कि x-axis के अलोंग origin से कितनी दूरी है, और y Coordinate का मतलब हुआ कि y-axis के अलोंग origin से कितनी दूरी है। तो टू यूनिट्स है x-axis के अलोंग दूरी इस पॉइंट की, तो ये है हमारा origin, ये है हमारा origin जीरो कॉमा जीरो। यहाँ से दो यूनिट्स हम बढ़ते हैं वन टू, तो यानी कि ये सारी पॉइंट्स जो होंगी, ये सारी पॉइंट जितनी भी होगी, मैं यहाँ पे प्लॉट नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इस लाइन के अलोंग यहाँ पे जितनी भी पॉइंट्स होंगी उनकी जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगी origin से वो टू यूनिट्स होगी। तो चलिए हम इस पॉइंट को कहीं यहाँ पे पहले रख देते हैं। ये सारी पॉइंट्स इस x axis, x axis coordinate की वैल्यू टू हो जाएगी और y Coordinate भी टू है इसका, यानी कि y-axis के अलोंग भी इस पॉइंट की दूरी टू यूनिट्स ही है, तो यानी कि वन टू, तो हम इसको यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे। तो ये जो हमें यहाँ पे पॉइंट मिलेगा उसके x-axis के अलोंग भी दो यूनिट्स की दूरी है और y-axis के अलोंग भी दो यूनिट्स की दूरी है। तो ये वाला हमारा पॉइंट टू कॉमा टू को रिप्रेजेंट करेगा। चलिए आइए चेक करते हैं। तो ये हमारा जवाब बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि फाइव कॉमा नाइन को हमें प्लॉट करना है, यानी कि x Coordinate है फाइव और y Coordinate है नाइन के बराबर। तो यानी कि x Coordinate फाइव यानी कि x-axis के अलोंग फाइव यूनिट्स की दूरी, तो वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पे हम पहुंच गए। तो ये पॉइंट तो चलिए इसको हम यहाँ रख लेते हैं अभी। हालांकि इस लाइन पे कोई भी आप पॉइंट ले लें तो उसकी x Coordinate फाइव ही होगी, क्योंकि किसी भी पॉइंट की दूरी इस लाइन पे x-axis के अलोंग फाइव यूनिट्स ही है। लेकिन यहाँ पे इसका नाइन दिया हुआ है हमारा y Coordinate, यानी कि y-axis के अलोंग उस पॉइंट की दूरी जिस पॉइंट को ये रिप्रेजेंट कर रहा है वो नाइन यूनिट्स के बराबर है, यानी कि one two three four five six seven eight nine यहाँ पे। तो यहाँ तक तो हम पहुँच गए हैं। तो यहाँ पे इन दोनों का इंटरसेक्शन जो होगा इसको हम उठा के यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे। तो हमारा ये जो यहाँ पे पॉइंट मिला इसकी y-axis के अलोंग नाइन यूनिट्स की दूरी हो जाएगी और x-axis के अलोंग फाइव यूनिट्स की दूरी हो जाएगी। तो ये पॉइंट हमारा फाइव कॉमा नाइन को रिप्रेजेंट कर देगा। तो आइए चेक करते हैं। बिल्कुल हमारा जवाब एकदम सही है।